Hello learners, welcome to channel. तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी यानी नई शिक्षा नीति 2020 के तहत अब AKTU में भी जो स्टूडेंट हैं और सबसे पहले ये शुरुआत जो है बीटेक के स्टूडेंट्स के साथ की जा रही है। तो बीटेक के स्टूडेंट अब जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में जो है अपनी पढ़ाई कर सकते हैं बीटेक की, और साथ ही साथ एग्जामिनेशन में वो आंसर्स भी जो है हिंदी या इंग्लिश मिक्स्ड लैंग्वेज में लिख सकते हैं। तो ये नोटिफिकेशन जो है फाइनली नोटिस जो है ऑफिशियल नोटिस अट्ठारह नवंबर दो हज़ार बाईस को यहाँ पे जारी कर दी गई है यूनिवर्सिटी की तरफ से, जिसमें उन्होंने बताया है कि जो सिक्सटी सेवन्थ बैठक हुई थी उसमें ये चीज़ कही गई थी कि माननीय विधान परिषद द्वारा नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के आलोक में तकनीकी शिक्षा को ग्रामीण पृष्ठभूमि से आने वाले छात्रों के लिए अधिक समावेशी बनाने हेतु सत्र 2022-23 से बीटेक प्रथम वर्ष के छात्रों की कक्षाओं में शिक्षकों द्वारा शिक्षण में अंग्रेजी के साथ साथ यथावश्यक हिंदी भाषा का प्रयोग करने, छात्रों द्वारा प्रश्न पत्रों का उत्तर देने के लिए अंग्रेजी माध्यम के साथ साथ हिंदी भाषा का प्रयोग करने की अनुमति देने तथा परीक्षा प्रश्न पत्रों को अंग्रेजी के साथ साथ हिंदी भाषा में तैयार करने का प्रस्ताव पर अनुमोदन प्रदान किया गया है। तो ये सिक्सटी सेवन्थ मीटिंग हुआ था। तो फाइनली जो है अब उसके लिए यहाँ पे जो है नोटिस में जारी कर दिया गया, जिसमें बताया गया है कि कक्षाओं में शिक्षकों द्वारा शिक्षण में अंग्रेजी के साथ साथ यथावश्यक हिंदी भाषा का भी प्रयोग किया जाएगा। यानी कि अब जो क्लासरूम में टीचिंग होगी, जहाँ पे आपको टीचर्स आपके सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, तो ये शुरुआत अभी बीटेक फर्स्ट ईयर से हो रही है। तो बीटेक फर्स्ट ईयर में जो भी आपकी क्लासेज होंगी तो वहाँ पे हिंदी के इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में भी जो है आपको वहाँ पे समझाया जाएगा चीज़ें, जहाँ तक पॉसिबल होगा वहाँ पे हिंदी भी यूज़ की जाएगी। वहीं पे छात्रों के प्रश्न पत्रों का उत्तर लिखने में अंग्रेजी भाषा के साथ साथ यथावश्यक हिंदी भाषा का प्रयोग करने की भी अनुमति होगी। तो यहाँ पे मिक्स्ड लैंग्वेज यानी कि आप इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही जो है आप अपना आंसर लिख सकते हैं। जब आप एग्जामिनेशन देने जाएंगे तो वहाँ पे आप ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं होगा कि इंग्लिश में लिखना है, आप इंग्लिश हिंदी दोनों का यूज़ कर सकते हैं। विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय द्वारा परीक्षा प्रश्न पत्रों को अंग्रेजी भाषा के साथ साथ हिंदी भाषा में भी छात्रों को उपलब्ध कराया जाएगा। तो अब जो क्वेश्चन पेपर है बीटेक का, वो फर्स्ट ईयर का फिलहाल शुरुआत से फर्स्ट ईयर में वो हिंदी में भी आएगा, यानी कि क्वेश्चन पेपर जो है आपका English medium plus Hindi medium दोनों में रहेगा। तो जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं आप उस मीडियम में जो है अपना एग्जामिनेशन दे सकते हैं, अपने आंसर्स लिख सकते हैं। तो ये जो है N E P two thousand twenty two के तहत हिंदी जो भाषी क्षेत्र है, जो ग्रामीण पृष्ठभूमि से आते हैं, जिनकी इंग्लिश अच्छी नहीं होती उतनी, तो उनके लिए जो है ये ध्यान में रखते हुए अब जो बीटेक की पढ़ाई है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगी, और साथ ही साथ जो क्वेश्चन पेपर होगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में होगा, और आंसर्स भी जो है आप वो मिक्स्ड लैंग्वेज यानी इंग्लिश हिंदी जहाँ पे भी आपको लगता है आप यूज़ करके उसको लिख सकते हैं। तो ये नोटिस जो है अट्ठारह नवंबर दो हज़ार बाईस को यूनिवर्सिटी ने जारी कर दिया है। तो wish you all the best, keep watching.